हाँ, good evening everyone, good evening. अभी ऑडियो वीडियो सब कुछ प्रॉपरली आ रहा है? ठीक है। Good evening Muskan, good evening Tanushree, Kritika, Satya, Nisha, Reena, सभी को ऑडियो वीडियो सब कुछ प्रॉपरली आ रहा है। आपके कुछ डाउट हैं स्पेशली जब ऑर्गेनाइजेशन के बारे में अगर हम डिस्कस करेंगे यहाँ पर, तो आज सबसे पहले जो मेजर ऑर्गेनाइजेशन है, हालांकि हमने इसको अलग से पढ़ा था FSSAI स्पेशल में, बट ये भी हमारे नेशनल ऑर्गेनाइजेशन का ही पार्ट है FSSAI, ठीक है। तो स्पेशली FSSAI को लेकर के अगर कुछ डाउट्स हों आपके तो यहाँ पर आप पूछ सकते हो, अदरवाइज हम कुछ क्वेश्चन डिस्कस करेंगे यहाँ पर। ठीक है, सब कुछ बढ़िया, ओके। तो अभी आपके ना रेगुलेशन की अगर हम बात करें, हाँ ठीक है, अभी अगर हम रेगुलेशन की बात करें तो मोस्टली आपके जो भी रेगुलेशंस हैं, हाँ स्पाइस बोर्ड का लेक्चर अभी बाकी है, वो नहीं आया है, ठीक है। बाकी क्या वो अभी हाँ पेंडिंग में है, बाकी सारे हो गए हैं। स्पाइस बोर्ड को भी फिनिश कर देंगे आपके एग्ज़ाम से पहले या फिर अभी जल्दी जैसे ही रेगुलेशन वगैरह फिनिश होगा उसके बाद में हम फिनिश कर देंगे, ठीक है। और कुछ डाउट है आपके? ठीक है, रेगुलेशन की अगर हम बात करें, food safety and standard regulation, तो जो आपको रेगुलेशंस मिल चुके हैं वो इसमें से तो लगभग सारे रेगुलेशन कंप्लीट हो चुके हैं, ठीक है। एक रेगुलेशन बाकी है, ठीक है। एक रेगुलेशन कौन सा बाकी है? एक रेगुलेशन हमारा बाकी है ये वाला, ठीक है। इसमें बहुत मेजर अमेंडमेंट हुए हैं, बहुत सारे चेंजेस हुए हैं, तो इसको भी हम देखेंगे, ठीक है। इसमें बहुत सारे चेंजेस हुए हैं, तो उसके बाद में फाइनल एक क्लास या दो क्लास में फिनिश होगा, कोशिश करेंगे कि इसको एक क्लास में कवर कर दें। तो अभी 2023 तक इसमें कुछ अमेंडमेंट हुए हैं, कुछ चेंजेस हुए हैं, उसके बाद में जो भी फाइनल इसका जो भी प्रोविजंस हैं उसको हम डिस्कस कर लेंगे, ठीक है। तो ये वाला रेगुलेशन हमारा बचता है, बाकी के हम ये भी कवर कर चुके हैं, ये भी कवर कर चुके हैं, हमारा ये भी कवर हो गया, ये भी कवर हो गया। इंपोर्ट जो है, इंपोर्ट रेगुलेशन में मेंशन है, हालांकि हम इसको FSSAI की क्लासेस में कवर कर चुके हैं, ठीक है। तो वहां पर भी वही चीज़ें हैं, तो दोबारा से पढ़ाने की ज़रूरत नहीं है। इंपोर्ट को ऑलरेडी हम FSSAI क्लासेस में कवर कर चुके हैं, तो इंपोर्ट में वही पढ़ना होता है जो रेगुलेशन में मेंशन है। तो हम रेगुलेशन की ही जो पॉइंट्स हैं उनको लेकर के वहाँ पर क्लास में हमने डिस्कस किया है, तो इस वजह से इंपोर्ट को अलग से पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। तो इंपोर्ट में जो भी चीज़ें होती हैं, ठीक है, FICS import clearance system, और जो आपने देखा होगा कि जो भी चीज़ें होती हैं वहाँ पर स्विफ्ट वगैरह होता है, उसके बारे में ऑलरेडी हम डिस्कस कर चुके हैं, ठीक है।
तो यहाँ पर इसको भी हम कह सकते हैं ये कवर है, ये भी आपका कवर हो गया। फूड फोर्टिफिकेशन रेगुलेशन ये भी आपका रिसेंटली अभी कवर हो गया। अब आपके सामने कौन से रेगुलेशंस बचते हैं? अब आपके सामने बचता है पैकेजिंग एंड लेबलिंग, ठीक है, और ये जो है प्रोविशन रेस्ट्रिक्शन ऑफ सेल, यानी कि प्रोविशन कुछ आर्टिकल ऑफ फूड को लेकर के प्रोहिबिट किया गया है और कुछ को रेस्ट्रिक्ट किया गया है, तो वो हमें देखना है, ठीक है। तो मेजर हम लोग रेगुलेशन लगभग कंप्लीट करने वाले हैं, ठीक है। उसके बाद में हमारा रेगुलेशन पोर्शन कंप्लीट हो जाएगा। एक या दो रेगुलेशन और बचे हैं जिनको हम डिस्कस कर लेंगे, फाइनली हमारा रेगुलेशन कंप्लीट हो जाएगा। फिर रेगुलेशन को बहुत अच्छे से एग्जाम से पहले जब भी आपके एग्जाम होंगे, ठीक है, एग्जाम अगर इस ईयर के एंड में नोटिफिकेशन आ जाता है तो उसके तीन महीने बाद, साढ़े तीन महीने बाद हमें एग्जाम देखने को मिलेगा। अगर थोड़ा हो सकता है और डिले भी होगा, लेकिन एग्जाम तो होगा ही होगा। किसी न किसी स्टेट में एग्जाम्स आते रहते हैं। अभी जैसे गुजरात में आया, बट बहुत सारे लोग वहाँ पर एलिजिबल नहीं है क्योंकि एक्सपीरियंस मांगा है, तो इस वजह से, बट एग्जाम्स कहीं ना कहीं आते रहते हैं। अगर हम देखें आरपीएससी को लेकर के बहुत सारे लोग बोल रहे थे, देखो आरपीएससी को लेकर के अगर हम बोलें, यहाँ पर हंड्रेड पोस्ट की अगर बात करें तो उसको लेकर के गवर्नमेंट काम कर रही है। हालांकि कुछ इश्यूज हैं जिसकी वजह से इसको रोक कर रखा गया है, बट जल्दी ही आपको ये हंड्रेड पोस्ट देखने को मिलेंगी। जो लोग राजस्थान से हैं और जिनको अगर वो गवर्नमेंट के बारे में उनको थोड़ा बहुत आइडिया होगा कि वहाँ पर क्या एक्टिविटी हो रही है, तो आपको पता होगा कि ये भी पोस्ट हमें आने वाली है। तो इसके लिए भी अगर आप प्रिपेयर कर रहे हो तो वहाँ पर देखो आपको जो सिलेबस कॉमन है, हालांकि लॉ इतना ज़्यादा वहाँ पर नहीं पूछा जाता, बट बाकी की चीज़ें जो है वो अपनी तरफ से आप पढ़ना धीरे धीरे स्टार्ट कर दो, ठीक है। तो अपकमिंग में हमें ये चीज़ें देखने को मिल सकती हैं आरपीएससी को लेकर के, और FSSAI निकालेगा ही निकालेगा, ठीक है। अभी क्या हुआ है कि हंड्रेड जो है वो FSSAI लैब सेटअप करने वाला है। अगर हम देखें यहाँ पर हंड्रेड एनएबीएल लैब सेटअप करने वाला है FSSAI, तो ये लैब जब सेटअप होगी तो इन लैब को जब सेटअप किया जाएगा तो धीरे-धीरे चीज़ें इंक्रीज होंगी, बढ़ेंगी, ठीक है। जब बढ़ेंगी तो वहाँ पर नंबर ऑफ एम्प्लॉयज़ भी चाहिए होंगे, जब नंबर ऑफ एम्प्लॉयज़ चाहिए होंगे तो रिक्रूटमेंट तो निकालना पड़ेगा, ठीक है। दिल्ली एफएसओ की अगर हम बात करें, डीएसएसएसबी जो है, यहाँ पर जो थर्टी टू पोस्ट थी डीएसएसएसबी, ठीक है। अब डीएसएसएसबी में जो थर्टी टू पोस्ट थी इनको भी आप एक्सपेक्ट कर सकते हो कि अपकमिंग ईयर में आपको देखने को मिलेगा, यानी कि दो हज़ार चौबीस के एंड में या फिर पच्चीस में। थोड़ा ये लोग डिले कर ही देते हैं, फाइल यहाँ से जाती है आगे जाती है आगे जाती है, धीरे धीरे करके डिले हो ही जाता है, बट ऐसा नहीं है कि वैकेंसीज आएंगी ही नहीं, ठीक है। तो इस वजह से जब भी आपको अपॉर्चुनिटी मिलेगी आप अपना हंड्रेड परसेंट एफर्ट्स वहाँ पर डालो। अगर आप अभी से पढ़ रहे हो, इतना पढ़ रहे हो, तो आप जो आगे आने वाली भीड़ है उसको पीछे कर सकते हो, ठीक। इतनी सारी चीज़ें क्लियर हैं, ठीक है। इसके अलावा कुछ और डाउट्स हैं आपके, बताओ, ठीक है।
सेक्रेटरी का क्या रहता है कि सबसे टॉप पे सेक्रेटरी, उसके नीचे एडिशनल सेक्रेटरी, उसके नीचे ज्वाइंट सेक्रेटरी, ऐसे करके वहाँ पर रैंक्स होती हैं, ठीक है। और FSSAI में कुछ बहुत मेजर हैं, जैसे कि चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर हो गया, चेयरपर्सन ऑफ द FSSAI हो गया, यही मेजर रैंक्स होती हैं जहाँ पर अपॉइंटमेंट्स वगैरह होते हैं। बाकी के सारे मेंबर्स होते हैं, बाकी के जो मेंबर्स होते हैं वो ऑलरेडी आप देखोगे कि जो गवर्नमेंट की जो मिनिस्ट्रीज हैं, डिपार्टमेंट्स हैं, वहाँ पर काम कर रहे होते हैं, तो वो एक्स ऑफिशियो मेंबर्स होते हैं, ठीक है। तो बस दो का ही आपसे जो क्वेश्चन जनरली पूछे जाते हैं और बाकी जो मेंबर्स होते हैं वो ज्वाइंट सेक्रेटरी रैंक के होते हैं, बस इतना आपको याद रखना है। और कोई डाउट्स हैं आपके मन में तो आप पूछो, ठीक है। तो इतनी चीज़ आपको ध्यान रखनी है। जो रेगुलेशंस अभी हम पढ़ रहे हैं इनको हम एग्जाम से पहले अगर आपको पता भी है कितने प्रोविजंस है ना, तो उससे पहले जब हम एक बार रिवीजन करेंगे तो आप रेगुलेशन में जो भी आपके आंसर्स होंगे वो गलत नहीं होंगे। और ये सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट होता है FSSAI में सिलेक्शन के लिए। अगर आप देखोगे कि CBT 1 में अगर आपको अच्छा स्कोर करना है तो आपका लॉ वाला पोर्शन काफ़ी अच्छा होना चाहिए। मैराथन वगैरह जो है वो सब मिलेगा। अगर कोई एग्ज़ाम होता है, जैसे कि जेपीएससी का हुआ था, झारखंड का एग्ज़ाम हुआ था, कोई भी एग्ज़ाम अगर लगता है आपका बीच में, चाहे वो कोई भी एग्ज़ाम हो, चाहे वो फूड एनालिस्ट हो, चाहे किसी स्टेट एफएसओ का एग्ज़ाम हो, तो उससे पहले उसका मैराथन आपको मिलेगा। बट अभी मैराथन डालने का कोई मतलब नहीं है। अभी आपके पास में टाइम है, उस टाइम को यूटिलाइज करो एक एक क्लास को देखने में। बहुत सारी बातें ऐसी होती हैं, स्पेशली अगर हम फूड लॉ को लेकर के बात करें तो बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती हैं कि जो यहाँ पर नहीं लिखी होती हैं और वो आपको समझना ज़रूरी होता है। बहुत सारे क्वेश्चंस ऐसे आते हैं जो डायरेक्ट फैक्चुअल नहीं होते हैं, कहीं पर ऐसा लिखा नहीं, बट थोड़ा सा आपको समझ करके वहाँ पर करना होता है। तो वो कैसे आपको समझ में आएगा जब आपने क्लासेस करी होंगी, ठीक है। अभी क्या है कि मोस्टली इंटरव्यू को लेकर के, जैसे राजस्थान में पहले इंटरव्यू होता था बट हटा दिया गया, तो मोस्टली स्टेट्स में इंटरव्यू को लेकर के कुछ फिक्स क्राइटेरिया नहीं है कि होगा ही होगा या फिर नहीं होगा, ठीक है। अगर हम देखें DSSSB में नहीं चांसेस है इंटरव्यू होने के, ठीक है। जो भी होगा आपका एग्जाम होगा, एग्जाम के बेसिस पे ही आपका मेरिट बनेगा, उसी के अकॉर्डिंग होगा। हाँ, दोबारा से जो रिवीजन होगा उसका एक सही टाइम होगा, उसके अकॉर्डिंग हम उसको प्लान करेंगे, उसके साथ में चीज़ें होंगी। देखो कॉफ़ी बोर्ड और इन सब के मेंबर्स को लेकर के हमें वहाँ पर जो चीज़ें हैं हमारे लिए इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो नहीं जाता। अगर हम कॉफ़ी बोर्ड का कोई एग्ज़ाम दे रहे हैं, एग्रीकल्चर का कोई एग्ज़ाम दे रहे हैं, तो हमें ये जो डिफरेंट हो गए, इनके जो मेंबर्स होंगे उनके बारे में पता होना चाहिए। बट हमारा मेन फोकस है FSSAI के जो मेंबर्स हैं, एपेडा, ठीक है, एपेडा हो गया, एमपेडा हो गया, और इसके अलावा एक ऑर्गेनाइजेशन और है BIS, इनके जो मेंबर्स हैं इनके बारे में आपको ध्यान रखना है, पता होना चाहिए। बट बहुत ज़्यादा हमें अदर ऑर्गेनाइजेशंस के मेंबर कौन-कौन से होते हैं, कहाँ से आते हैं, बहुत ज़्यादा डिटेल में याद रखने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। कंप्यूटर की क्लासेस जो हैं वो अब देख लेते हैं एक बार डिस्कस करके, आप ग्रुप में मैसेज डाल देना तो आपको बता देंगे कि कितनी क्या लगेंगे उनसे पूछ करके।
डीएसएसएसबी में अगर हम पिछली हिस्ट्री देखते हैं, प्रीवियस ईयर पेपर्स देखते हैं, तो उसमें हमें अलग भी क्वेश्चंस देखने को मिलते हैं। मैथ्स के भी कुछ क्वेश्चन डाल रखे हैं, फिजिक्स के भी कुछ क्वेश्चन डाल रखे हैं, तो वो पूरा का पूरा सिलेबस जो है वो एक बार रिवाइज होना चाहिए, ठीक है। तो ये चीज़ आपको यहाँ पर देखने को मिलेगी, ठीक है। तो डीएसएसएसबी में अभी यही कह सकते हैं कि मतलब उसमें भी सिलेबस थोड़ा चेंज होने के चांसेस हैं, क्योंकि वहाँ पर अभी जो ड्राफ्ट आया है वो नंबर ऑफ वैकेंसीज को लेकर के जो आया है उसमें मेन क्वालिफिकेशन को लेकर के चेंजेस किए गए हैं और उनका सिलेबस जो है बिल्कुल बहुत बिल्कुल अलग है। वहाँ पर मैथ फिजिक्स के भी क्वेश्चंस आपको देखने को मिलते हैं, तो वो सारी चीज़ें नहीं होनी चाहिए वैसे। वहाँ पर अगर आप देखोगे कि मोस्टली जितने इंडिया में food safety officer के एग्जाम्स होते हैं, टेक्निकल पोर्शन सबसे ज़्यादा होता है। टॉपिक वाइज एमसीक्यू के लिए सबसे बेस्ट होता है कि आप प्रीवियस ईयर पेपर्स को सॉल्व करो। ये मान लो कि अगर आपने 25 से 30 प्रीवियस ईयर लगा लिए, अभी क्या है, अभी आपको 20-25 प्रीवियस ईयर मिल जाएंगे, धीरे धीरे करके आगे जाओगे तो ऐड होते रहते हैं। जैसे कि अभी रिसेंटली अभी झारखंड के दो पेपर हुए, दो पेपर वो हो गए आपके पास में, एक मेघालय का पेपर हुआ, तो ये तीन पेपर हो गए। तो ऐसे करके जो पेपर्स हैं उनको सारे पेपर्स को अगर आप लगाओगे तो वो सबसे ज़्यादा आपको हेल्प करेंगे। अगर आप टॉपिक वाइज फूड केमिस्ट्री या फिर इन सबको देखोगे तो जो भी आपको बुक्स मिलेंगी वो डिफरेंट एग्जाम्स के लिए मिलेंगी, तो वो कोई नेट के लिए यूज़ करता है, कोई गेट के लिए यूज़ करता है, डिफरेंट डिफरेंट जो बुक्स होती है। तो बट आपके लिए सबसे अच्छा जो आपको रिजल्ट देगा, हंड्रेड परसेंट रिजल्ट देगा, वो है प्रीवियस ईयर पेपर्स को बहुत अच्छे से लगाना। और जो भी टॉपिक्स हम पढ़ा रहे हैं वो आप अच्छे से पढ़ लो, मॉक टेस्ट लगा लो, उसके बाद कुछ नहीं बचता, इतना कर लो मोर देन इनफ है। और क्वेश्चंस प्रैक्टिस, क्वेश्चन प्रैक्टिस के साथ में जो क्लासेस में आपको पढ़ाया जा रहा है, जो भी कॉन्सेप्ट, जो भी कंटेंट भी जो प्रिपेयर किया जा रहा है, वो प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को ध्यान में रख के किया जाता है। आपको बताया भी जाता है कि ऐसे क्वेश्चंस, ऐसे क्वेश्चंस आते हैं, आने के चांसेस हैं, ठीक है। देखो कमिश्नर ऑफ फूड सेफ्टी और ये जो होते हैं ना, मेनली जो होता है कि ये सब आईएएस ऑफिसर्स होते हैं, ठीक है। तो कमिश्नर ऑफ फूड सेफ्टी आप देखोगे कि जो भी अपॉइंटमेंट्स वगैरह जो भी होते हैं वो स्टेट गवर्नमेंट इनको अपॉइंट करती है। तो ऑलरेडी ये सिविल सर्विसेज में होते हैं, सिविल सर्विसेज में होने के बाद में भी इनको बहुत अच्छा एक्सपीरियंस होता है, देन इनको उसके बाद में अपॉइंट करती है एज अ कमिश्नर। कौन? स्टेट गवर्नमेंट अपॉइंट करती है, ठीक है। तो इन सबसे रिलेटेड आपके क्वेश्चंस नहीं पूछे जाते, बिल्कुल भी नहीं पूछे जाएंगे, ठीक है। हाँ, रीजनिंग वगैरह के लिए क्लासेस स्टार्ट हो जाएंगी। अभी क्या है, जीएस की स्टार्ट हुई हैं आपकी, जीएस की अभी स्टार्ट हुई हैं, तो इस वजह से एक एक सब्जेक्ट लेकर के चलते हैं अभी, बाकी टेक्निकल पार्ट करते रहो, ठीक है। और कोई डाउट है तो पूछो आप, अदरवाइज हम क्वेश्चंस पे चलते हैं। बहुत बेसिक सा क्वेश्चन है, सबसे पहला जो क्वेश्चन है वहां से स्टार्ट करते हैं, बाकी अब चेक करते हैं कि आपने कितना FSSAI पोर्शन को अच्छे से पढ़ा है।
आप तभी एग्ज़ाम दे सकते हो जब आपके सारे सेमेस्टर कंप्लीट हो गए हों। डिग्री आपको नहीं मिली है तो भी चलेगा, लेकिन प्रोविजनल डिग्री सर्टिफिकेट एटलीस्ट आ गया हो जब आप फॉर्म फिलअप कर रहे हो, यानी कि आपका जो सारा रिजल्ट है वो क्लियर हो जाना चाहिए। तो रिजल्ट तो आ जाता है। आरपीएससी कोर्स जो है वो वेबसाइट पर लिस्टेड है, ठीक है। और आप लोगों के लिए जो लोग ऑलरेडी जिन्होंने यूपी ट्रिपल एस सी या फिर F S S A I junior analyst कुछ भी अगर है तो आरपीएससी में अगर आपको इनरोल करना है तो आरपीएससी के लिए यहाँ पर जो कूपन कोड है, जो आपको कोड अप्लाई करना है वो कौन सा अप्लाई करना है, वो आपको अप्लाई करना है एफ एस, हाँ यही करना है। कुछ भी लगाओगे दोनों काम करेंगे, S T D O L D यानी कि स्टूडेंट ओल्ड या फिर ओल्ड स्टूडेंट, ये आप करोगे तो इसके बाद में जो आर पी एस सी का प्राइस होगा वो नाइन ट्रिपल नाइन हो जाएगा, ठीक है। तो इससे आप कर सकते हो, आपको पूरा पे करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। ठीक है, तो इसका आंसर क्या होगा? ठीक है, कोई 2011 वाला तो नहीं है, ठीक। कोई बताएगा थोड़ी बहुत हिस्ट्री FSSAI के सेटअप को लेकर के, कैसे क्या हुई, कहाँ से चीज़ें स्टार्ट हुई, ठीक है। करेक्ट आंसर तो हमारा ये हो जाएगा, लेकिन कहाँ से चीज़ें स्टार्ट हुई कोई बताएगा थोड़ा बहुत आइडिया। सबसे पहले 2002 में क्या होता है, 2002 में बात होती है, बजट सेशन आता है, वहाँ पर डिस्कशन होता है, फिर उसके बाद में चीज़ें आगे जाती हैं। फिर 2005 में क्या होता है, 2005 में क्या होता है, सबसे पहले ड्राफ्ट वगैरह जो भी प्रिपेयर होता है, ठीक है। उसके बाद में चीज़ें क्या होती हैं, ये हमारा एक्ट बनता है 2006 में। 2006 में जो एक्ट बनता है फूड सेफ्टी स्टैंडर्ड एक्ट 2006, उसके बाद में आगे जा कर के 2008 में क्या होता है, FSSAI सेटअप होता है, 2008 में सेटअप होता है। एंड 2011 में क्या होता है, 2011 में क्या होता है, 2011 में जो होता है वो FSSAI पूरी तरीके से वर्किंग में आता है, ठीक है। 2011 में ये पूरी तरीके से वर्किंग में आता है, मतलब इफेक्टिव मैनर में काम करना स्टार्ट करता है, लाइसेंस इशू करना, रजिस्ट्रेशन इशू करना। क्यों? क्योंकि तब जा करके रूल्स एंड रेगुलेशन बनते हैं, तो उसके बेसिस पे ये काम करना शुरू करते हैं, ठीक है। ठीक है, इतनी चीज़ आपको क्लियर है यहाँ तक। और ये भी क्वेश्चन देखो FSSAI में ही पूछा गया, असिस्टेंट में पूछा गया, तो बजट स्पीच सेशन वो कब हुआ था, 2002। ये चीज़ अब बहुत बेसिक रहती है बट पूछ लेते हैं यहाँ पर क्वेश्चन। तो FSSAI असिस्टेंट का जो पेपर था उसमें उन्होंने पूछा था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, FSSAI के पास में एट प्रेजेंट कितने रीजनल ऑफिसर्स हैं? हाँ ठीक है सिम, ट्वेंटी थर्ड अगस्त को क्या हुआ था, बना था, और ट्वेंटी फोर्थ अगस्त को क्या हुआ था, गैजेट ऑफ इंडिया में नोटिफाई किया गया था, ठीक है। अभी 4 रीजनल ऑफिसर्स हैं FSSAI के, कहीं कहीं पर हो सकता है 6 आपको देखने को मिले, तो अपडेट करके आपको 4 कर लेना है। 4 कहाँ कहाँ पर है, 4 कहाँ कहाँ है?
जो फोर रीजनल ऑफिसर्स हैं वो कहाँ कहाँ हैं? ठीक है, दिल्ली में जो है ना वो मेन दिल्ली में नहीं है, ठीक है, वो कहाँ पे है, कौन से रीजन में है? दिल्ली वाला है कहाँ पे? हाँ, गाजियाबाद में, दिल्ली एनसीआर गाजियाबाद में, ठीक है। ठीक है, तो कहाँ कहाँ पे है? कोलकाता में है, चेन्नई में है और मुंबई में है और गाजियाबाद में है, ठीक। नॉर्थ की अगर बात करें तो गाजियाबाद है, नॉर्थ ईस्ट की बात करें कोलकाता में है, और अगर हम वेस्ट साउथ रीजन में जाएं चेन्नई में है, और वेस्ट रीजन में जाते हैं तो उधर कहाँ पे है, तो हम देखते हैं कि हमें मुंबई में देखने को मिलता है, ठीक। इतना क्लियर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, FSSAI कितने डिवीजन्स के साथ में काम करता है? बहुत बेसिक से हैं, अभी थोड़ा सा आगे बढ़ेंगे, लगभग थर्टी क्वेश्चन आज प्रिपेयर किए हैं जो हम यहाँ डिस्कस करेंगे। हाँ, ट्रिपल पी मॉडल के साथ में गाजियाबाद वाली जो लैब है वो काम करती है, ठीक है, पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप जिसको हम बोलते हैं, ठीक है। तो ग्यारह डिवीजन्स हैं यहाँ पर, इन इलेवन डिवीजन्स के साथ में FSSAI काम करता है, ठीक है। और ये डिवीजन कौन-कौन से डिवीजन्स हैं एक बार देख लो। तो ये जो FSSAI के जितने डिवीजन्स हैं ना, इनमें हम ये कह सकते हैं कि हर डिवीजन में मोस्टली जॉब्स वगैरह निकलती रहती हैं, ठीक है। तो यहाँ पर एक तो स्टैंडर्ड डिवीजन है, फूड सेफ्टी को लेकर के जो भी स्टैंडर्ड्स बनाए जाते हैं, तो टेक्निकल ऑफिसर जो होते हैं वो यहाँ पर स्टैंडर्ड डिवीजन में भी काम करते हैं, जो स्टैंडर्ड्स वगैरह बनाने होते हैं आर्टिकल ऑफ फूड को लेकर के। एक हमारा है रेगुलेशन एंड कोडेक्स डिवीजन। तो यहाँ पर क्या है, यहाँ पर जो रेगुलेशन बनाने का काम होता है कोडेक्स डिवीजन, यानी कि कोडेक्स एलिमेंटेरियस कमीशन जो इंटरनेशनल फूड स्टैंडर्ड्स हैं उसको ध्यान में रखते हुए यहाँ पर जो भी चीज़ें हैं रेगुलेशंस जब बनाए जाते हैं तो उसको लेकर के ये डिवीजन है, ठीक है। फिर रेगुलेटरी जो कंप्लायंस है या फिर सर्विलांस डिवीजन है, जो भी एक्टिविटी हो रही है वहाँ पर उन सारी चीज़ों को रेगुलेट करना और एक तरीके से मॉनिटर करना कैसे कंट्री में चीज़ें हो रही हैं, थर्ड डिवीजन है हमारा। क्वालिटी एश्योरेंस वाला डिवीजन जो आप देखोगे, जो भी आप देखते हो कि लेबोरेटरी का जो सारा डेटा होता है, कितनी लेबोरेटरीज को अप्रूवल मिला है, एनएबीएल किसको देना है, किसका रिजेक्ट करना है, ये सारी चीज़ें आपको यहाँ से देखने को मिलेंगी। ह्यूमन रिसोर्स आपको पता ही है, और ट्रेनिंग वगैरह हो गया, ह्यूमन रिसोर्स में आपको पता ही है कि एचआर डिवीजन हो गया ये। फिर उसके बाद में एक है हमारा फाइनेंस डिवीजन, फिर इंपोर्ट डिवीजन है। इंपोर्ट डिवीजन बहुत इंपॉर्टेंट है, जो भी आर्टिकल ऑफ फूड हम दूसरी कंट्री से इंपोर्ट करते हैं तो उससे रिलेटेड जो भी एक्टिविटीज़ होती हैं ऑल ओवर कंट्री में, वो ये हमारा इंपोर्ट डिवीजन जो है मैनेज करता है, इंक्लूडिंग food import clearance system, ठीक है। फिर उसके बाद में एक है risk assessment and R and D division. अब रिस्क असेसमेंट में क्या है कि सारे जो भी कंट्री का डेटा है उसको कलेक्ट किया जाता है, फिर उसके बाद में उसकी एनालिसिस करते हैं, फिर आर एन डी डिवीजन वहाँ पर देखता है एक चीज़ों को, कोई भी रिस्क अगर लग, दिखता है तो उसको आगे चल करके कैसे हम एलिमिनेट कर पाएँ, ठीक है, कैसे उसको ख़त्म कर पाएँ, कैसे उसको कम कर पाएँ, तो ये सारी रिसर्च जो होती है वो यहाँ पर होती है, ठीक है।
उसके बाद में F S M S division है, food safety management system division एक अलग से बना रखा है। फिर आता है सेंटर, जो भी जनरल एडमिनिस्ट्रेशन डिवीजन आ गया, फिर लीगल डिवीजन आ गया। तो ये सारे हम ये कह सकते हैं कि आपस में मिल करके काम करते हैं, क्योंकि हर एक डिवीजन को एक दूसरे की हेल्प चाहिए होती है। तो इस तरीके से F S S A I eleven division के साथ में यहाँ पर काम करता है, ठीक है। उसके बाद में अगर हम बात करें क्वेश्चन नंबर फोर है कि which of the following is not related to food standardization, इसका आंसर क्या होगा? क्वेश्चन नंबर फोर है कि which of the following is not related to the food standardization. Food standardization आपने पढ़ा होगा, जो फूड स्टैंडर्ड्स बनाने का जो एक प्रोसेस होता है उसके कुछ पॉइंट्स यहाँ पर मेंशन है, उसके अकॉर्डिंग आप बताओ कि यहाँ पर इन चारों में से कौन सा पॉइंट है जो रिलेट नहीं करता है फूड स्टैंडर्डाइजेशन को। हाँ, एक आंसर आया है अभिषेक एंड मोनिका, ठीक है, ठीक है, अभी आंसर्स आना शुरू हो रहे हैं, ठीक है, ठीक है, तो मोस्टली ठीक है, तो यहाँ पर सोनिया का डी आंसर है, बाकी मोस्टली सभी ने बी आंसर किया है, ठीक है। दीपांशु आपने ए आंसर किया है, ठीक है। Priyanjali B, okay, Reena D, D और बी, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? इसका देखो पहला स्टेटमेंट अगर हम देखते हैं कि standard should be uniform nationally, तो जो भी स्टैंडर्ड हैं वो यूनिफॉर्म इन नेचर होने चाहिए, सही बात है। तो उसके अकॉर्डिंग देखें तो ये स्टेटमेंट हमारा सही है, ठीक है, सही मतलब सही है, रिलेट करता है फूड स्टैंडर्डाइजेशन से, बट हमसे पूछा है कौन सा रिलेटेड नहीं है। उसके बाद में प्रोसेस ऑफ, जब यूनिफॉर्म नहीं बनेंगे तो क्या होगा, जो भी फूड बिजनेस ऑपरेटर है, बहुत सारे फूड बिजनेस ऑपरेटर को कंफ्यूजन होगा, तो इस जो भी स्टैंडर्ड्स हैं अगर यूनिफॉर्म इन नेचर होंगे तो किसी को फॉलो करने में कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। बी वाला कह रहा है कि जो process of standard setting is carried out in confidential manner, तो यहाँ पर कॉन्फिडेंशियल तो नहीं होगा, यहाँ पर होना चाहिए ट्रांसपेरेंट मैनर में होना चाहिए, ठीक है। तो इस वजह से अगर हम अकॉर्डिंग टू द क्वेश्चन देखें तो हमारा ये वाला स्टेटमेंट सही होगा, ठीक है। और बाकी यहाँ पर देखो जो establishing food standard is protection of public health, ये तो सही होगा अगर हम देखें रिलेट करता है, क्योंकि जब हमने कोडेक्स एलिमेंट्रीज कमीशन को जब हम पढ़ते हैं तो FSSAI सेटअप होने से पहले ही कोडेक्स आ गया था। कोडेक्स कब आया था? कोडेक्स आया था 1963 में।
1964 में इंडिया इसका मेंबर बना था, तो तब से पहले इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स आए, बाद में हमारे यहाँ पे नेशनल स्टैंडर्ड्स आए। तो वहाँ पर सबसे पहली लाइन लिखी थी कि यहाँ पर जो स्टैंडर्ड्स बनाने का जो बेसिक पर्पस है वो यही है, जो कंज्यूमर है या फिर जो यूज़र है उसकी पब्लिक है, उसकी हेल्थ को यहाँ पर प्रोटेक्ट करना, ठीक है। फिर आता है scientific committee comprises of the chairperson of the all scientific panel. तो ये भी बात सही है कि जब हम इस फूड स्टैंडर्डाइजेशन की बात करते हैं तो वहाँ पर साइंटिफिक कमिटी और साइंटिफिक पैनल के डिफरेंट डिफरेंट काम होते हैं। तो यहाँ पर अगर हम साइंटिफिक कमिटी की बात करें तो साइंटिफिक पैनल के जितने चेयरपर्सन होते हैं वो सारे साइंटिफिक कमिटी के मेंबर होते हैं, तो ये भी सही है। तो उस हिसाब से हमारा ये ऑप्शन नंबर बी जो है वो करेक्ट होगा according to the question. Question number five है कि national food standard developed by the, national जो फूड स्टैंडर्ड्स है उनको कौन डेवलप करता है? हाँ हाँ सही है तनुष। ओके, सो मोस्टली जो आंसर्स आ रहे हैं FSSAI ए, ओहो कंफ्यूजन हो गया लग रहा है। ए ए ए फाइव का D, Tanushree D, Monica D, Priyanjali B, Deepanshu A, Tanushree five A, okay okay, A A A A A, ठीक है। सेक्शन 92 आ गया, अच्छा ठीक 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 है। सो मोस्टली सबने आंसर क्या किया है, FSSAI, ठीक है, सबने आंसर क्या किया है, FSSAI, मोस्टली सबका आंसर यही है, तीनों करेक्ट होंगे, ए बी सी। अच्छा ठीक है, तो इसका देखो करेक्ट आंसर क्या होना चाहिए। अगर हम देखें कि FSSAI फूड सेफ्टी को लेकर के स्टैंडर्ड्स बनाता है, हाँ बनाता है। क्या BIS फूड को लेकर के स्टैंडर्ड्स बनाता है? हाँ बनाता है, क्योंकि BIS जो है वो आप देखोगे जो मिल्क हो गया उसको लेकर के स्टैंडर्ड्स बनाता है, साथ ही साथ जो BIS है वो किसके लिए स्टैंडर्ड्स बनाता है, वाटर हो गया, पैकिंग जो आप देखोगे मिनरल वाटर हो गया, मिल्क को लेकर के, ये बहुत कॉमन स्टैंडर्ड्स हैं BIS के, ठीक है। अगर हम एपेडा की बात करें तो एपेडा एज सच कोई इस तरीके के स्टैंडर्ड्स नहीं बनाता है कि किसी आर्टिकल ऑफ फूड में कितना क्या होना चाहिए, किसी भी आर्टिकल ऑफ फूड में अगर आप देखोगे ये बेसिकली एक्सपोर्ट को लेकर के ये प्रमोशन करते हैं, बट ये उस तरीके के डायरेक्टली कोई स्टैंडर्ड्स नहीं बनाते। तो इस वजह से जो हमारा करेक्ट आंसर होगा, इस वजह से हमारा जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा ए और बी, ठीक है। तो FSSAI और BIS जो है वो नेशनल लेवल पे स्टैंडर्ड्स बनाते हैं, ठीक है। क्लियर है अभी?
हाँ, ओनली फूड के लिए पूछा गया है, तो बीआईएस फूड के लिए स्टैंडर्ड्स बनाता है। मिल्क के लिए स्टैंडर्ड्स बहुत सारे हैं बीआईएस के, वाटर के लिए भी हैं। बीआईएस की क्लास में भी आपको पढ़ाया गया है कि कुछ इंपॉर्टेंट स्टैंडर्ड्स हैं जो बीआईएस बनाता है। तो बीआईएस नेशनल स्टैंडर्ड्स बॉडी है, तो बीआईएस का दायरा बहुत बड़ा है। वो फूड के लिए तो स्टैंडर्ड्स बनाते ही बनाते हैं, बाकी आप देखोगे कि और अदर प्रोडक्ट्स के लिए भी स्टैंडर्ड्स बनाते हैं। और FSSAI केवल फूड के लिए स्टैंडर्ड्स बनाता है। तो बीआईएस तो दोनों जगह फिट बैठता है ना। अभी कोई डाउट है निशु? क्लियर है ना? बीआईएस ने वाटर को लेकर के बहुत ज़्यादा स्टैंडर्ड्स बनाए हुए हैं, mineral water, package drinking water, और उन्हीं स्टैंडर्ड्स को FSSAI रिकॉग्नाइज करता है। तभी FSSAI बोलता है कि अगर आपको उसका, अगर आप चाहते हो कि आपको कुछ पैकिंग ड्रिंकिंग वाटर जो होता है, पैकेज ड्रिंकिंग वाटर का अगर आपको कोई बिजनेस करना है, तो वहाँ पर जब आप FSSAI के पास में जाओगे, जब आप, तो वहाँ पे वो बीआईएस मैंडेटरी कर देता है कि आपके पास में बीआईएस होना चाहिए और आपके पास में FSSAI होना चाहिए, ये दोनों होने चाहिए। ठीक है, ये दोनों वहाँ पर होने चाहिए जब आप बात करते हो। जैसे मिल्क बीआईएस तो मिल्क FSSAI बनाया या नहीं, जैसे मिल्क बीआईएस तो ठीक है। तो यहाँ पर आप देखोगे कि बेसिकली बनाता है, आप देखोगे कि बहुत सारे इसके भी स्टैंडर्ड्स हैं, बट बीआईएस ने भी कुछ स्टैंडर्ड्स बनाए हुए हैं। हाँ, तो ये हमारा जो होगा, हाँ, बीआईएस को आप देखोगे कि ज्वेलरीज वगैरह में भी आप देखोगे, और आप देखोगे कि जितने भी हम किचन में जो प्रोडक्ट्स यूज़ करते हैं, ठीक है, गैस हो गया, अभी आप देखो प्रेशर कुकर हो गया, उस पर भी आप देखोगे बीआईएस हमें देखने को मिलता है। तो जहाँ पर सेफ्टी की बात आती है तो वहाँ बीआईएस बहुत, अब आप देखोगे कि मोबाइल के पीछे भी आपको बीआईएस देखने को मिलता है। तो जो इलेक्ट्रॉनिक आइटम्स होते हैं वहाँ पर भी बीआईएस आपको देखने को मिलेगा। जो ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी है उसमें तक बीआईएस आपको देखने को मिलेगा। तो बीआईएस जो है वो, हाँ ठीक है, नेक्स्ट करते हैं अभी। एपेडा का काम है एक्सपोर्ट को लेकर के, एक्सपोर्ट को लेकर के वो काम करता है। ठीक है, क्वेश्चन बहुत ज़्यादा है, जल्दी जल्दी डिस्कस करते हैं। ठीक है, सॉफ्टेल क्या है बताओ?
ठीक है, तो मोस्टली सभी का जो है वो ए करेक्ट है। ठीक है, तो इसमें यही हमारा होगा strengthening of food testing laboratory. ठीक है, तो बेसिकली स्टेट लेवल पे अगर हम देखें तो वहाँ पर फूड लेबोरेटरी का जो पूरा इकोसिस्टम है उसको और ज़्यादा मजबूत बनाने के लिए क्या किया गया, ये पूरा स्कीम लेकर के लाया गया। तो सॉफ्टेल एक स्कीम है, ठीक है, सॉफ्टेल एक स्कीम है, उस स्कीम के कितने इनिशिएटिव हैं ये बताओ आप। सॉफ्टेल स्कीम के कितने इनिशिएटिव हैं? ठीक है, कितने इनिशिएटिव हैं? छः इनिशिएटिव हैं यहाँ पर। ठीक है, वो छः इनिशिएटिव कौन कौन से हैं ये आपके सामने है। तो सॉफ्टेल एक स्कीम लाई गई जिससे ये सोचा गया है कि मतलब स्टेट लेवल पे जो लेबोरेटरी है उस पूरे इकोसिस्टम को हम और ज़्यादा मजबूत कर सकें, जिससे ज़्यादा से ज़्यादा टेस्टिंग हो सके और हमें रिजल्ट मिल सके और उसके बेसिस पे हम काम कर सकें। तो यहाँ पर जो six initiative of this scheme है वो कौन कौन से हैं? सपोर्ट मोबाइल लैब, यानी कि जो बेसिकली मोबाइल लैब है, स्पेशली सबसे बड़ा एग्जांपल कौन सा है, फूड सेफ्टी ऑन व्हील, तो उनको सपोर्ट कर सके। फिर <coughs> जो स्टेट टेस्टिंग लेबोरेटरीज हैं उनको यहाँ पर एक तरीके से और मजबूत कर सके। जब नंबर ऑफ लेबोरेटरीज ज़्यादा होंगी तो नेटवर्क बड़ा बनेगा, तो जिससे और ज़्यादा सपोर्ट मिल पाएगा। ठीक है, उसके बाद में capacity building of the food testing personnels, personnels यानी कि जो वहाँ पर काम करते हैं उनको और अच्छे से ट्रेन किया जा सके। फिर जो रेफरल फूड लेबोरेटरी है उनको और मजबूत कर सकें, साथ ही साथ टेस्टिंग कल्चर डेवलप कर सकें और इंसेंटिवाइज कर सके state to use the facilities in the FSSAI notified private labs. तो यानी कि जहां पर फैसिलिटीज अवेलेबल हैं उन फैसिलिटीज को यूज किया जा सके। ठीक है, तनुश्री सेवन नहीं होगा, सिक्स होगा, सिक्स इनिशिएटिव है वहां पर। ठीक है, कितने इनिशिएटिव हैं? सिक्स इनिशिएटिव है। ठीक है, सो आगे हम देखते हैं एक बार। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number eight, which of the following authority shall be responsible for the enforcement of this act? ये भी FSSAI से मतलब फूड अथॉरिटी से रिलेटेड है क्वेश्चन। इसका आंसर क्या होगा? एक आंसर आया अभिषेक सी, अनु सी, डी। ठीक है, ठीक है, तो इसमें बहुत सारे लोगों के सी आंसर्स आ रहे हैं, बहुत सारे लोगों के डी आंसर आ रहा है, ए भी किया है बहुत सारे लोगों ने, सेंट्रल फूड अथॉरिटी बहुत सारे लोग आंसर कर रहे हैं। ठीक है, तो इसमें भी बहुत सारे लोगों को कन्फ्यूज़न है, अभी बहुत ज़्यादा क्लियर नहीं है। ठीक है, तो देखो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? इसका करेक्ट आंसर होगा डी। क्या होगा? डी। तो डी हमारा करेक्ट आंसर होगा।
ठीक है। अगर हम यहाँ पर सेंट्रल फूड अथॉरिटी की बात करें तो ऐसी कोई अथॉरिटी नाम नहीं दिया गया है, ठीक है। सेंट्रल फूड अथॉरिटी का मतलब यही है, फूड अथॉरिटी मतलब सेंट्रल फूड अथॉरिटी। अगर स्टेट फूड अथॉरिटी नहीं लगा है, अगर आपसे कोई फूड अथॉरिटी बोल रहा है तो फूड अथॉरिटी का मतलब क्या है, सेंट्रल फूड अथॉरिटी। तो ये जो वर्ड है ना सेंट्रल, ये कहीं पर भी ऑफिशियली यूज़ नहीं हुआ है, तो ना ही आपको यूज़ करना है, ठीक है। As per law clearly mention है स्टार्टिंग में कि फूड अथॉरिटी मतलब सेंट्रल फूड अथॉरिटी की बात हो रही है, तो उसके हिसाब से जो हमारा करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी जो है वो करेक्ट होगा, यानी कि स्टेट फूड अथॉरिटी और फूड अथॉरिटी आपस में मिलकर के उसको इन्फोर्स करेंगे, ठीक है। क्वेश्चन नंबर नाइन है, which of the following officer has a very important role to play as an enforcement officer, ठीक है, एज एन इन्फोर्समेंट ऑफिसर। इसमें से कौन जो है जो इन्फोर्समेंट ऑफिसर की तरह यहाँ पर काम करता है, ठीक है। एडजुडिकेटिंग ऑफिसर भी किसी किसी ने आंसर किया है, शरद। सो इसका आंसर क्या होगा हमारा, इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा food safety officer, ठीक है। इन्फोर्समेंट मतलब समझे ना आप कि हमारे एक्ट और हमारे रूल्स, हमारे रेगुलेशन में जो भी प्रोविजंस मेंशन है उन प्रोविजंस को इम्प्लीमेंट करना, उनको एग्जीक्यूट करना, यही होता है इन्फोर्समेंट। तो food safety officer as a enforcement officer काम करता है, क्योंकि लास्ट में ग्राउंड लेवल पे जो आप देखोगे, ग्राउंड लेवल पे जब इन्फोर्समेंट होता है, जब एग्जीक्यूशन होता है लॉ के प्रोविजंस का, वो food safety officer करता है। तो इस वजह से एफएसओ यहाँ पर करेक्ट होगा। क्वेश्चन नंबर टेन है कि to which laboratories are samples sent for retesting by the FSSAI। अगर रीटेस्टिंग करानी हो तो कहाँ पर भेजा जाएगा सैंपल? तनुश्री सी, मोस्टली सबका आंसर डी है, डी डी, ठीक है, ओके। तो इसका हमारा करेक्ट आंसर क्या होगा, ये डी होगा। अच्छा, ये हम किस केस में करते हैं, रेफरल फूड लेबोरेटरी की ज़रूरत किस केस में पड़ती है? रेफरल फूड लेबोरेटरी की ज़रूरत किस केस में पड़ती है, कोई बताएगा? एक सिंगल वर्ड में बता दो कब पड़ती है, कौन से सैंपल को हम भेजते हैं बेसिकली रेफरल फूड लेबोरेटरी में? फॉर अपील, ठीक है, ठीक है।
जब फूड बिजनेस ऑपरेटर अपील करता है तब भेजा जाता है। अगर वो रिपोर्ट से सेटिस्फाइड नहीं है तो फाइनल जो टेस्टिंग होगी वो रेफरल फूड लेबोरेटरी में होगी और रेफरल फूड लेबोरेटरी की जो रिपोर्ट होगी वो फाइनल रिपोर्ट होगी। ठीक है, सबको क्लियर है। ठीक, क्वेश्चन नंबर इलेवन है कि what is the basic purpose of establishing food standard. Food standards को एस्टैब्लिश करने का बेसिक पर्पस क्या है? ठीक है, तो अगर हम पहला ऑप्शन पढ़ते हैं कि assure the quality of agriculture product in India, तो ये तो बेसिकली नहीं होगा। ठीक है, दूसरा ऑप्शन है कि to achieve food security for all, ये भी नहीं होगा। ठीक है, फूड सिक्योरिटी अचीव करना तो स्टैंडर्ड्स का काम नहीं है। ठीक है, उसके बाद में है protection of public health and risk promoting fair trade in food, तो ये हमारा करेक्ट आंसर होगा क्योंकि जब भी हमने स्टैंडर्ड्स के बारे में पढ़ा है सबसे पहली लाइन वहां पर यही निकल करके आती है, तो हमारा करेक्ट आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, स्टैंडर्ड्स का बेसिक पर्पस यही है। डी नहीं होगा, जिसका भी डी है वो गलत है। ठीक, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है कि साइंटिफिक कमिटी कंप्राइजेस, जो साइंटिफिक कमिटी और साइंटिफिक पैनल के बारे में हमने पढ़ा था उसमें से जो साइंटिफिक कमिटी होती है उसमें अगर हम मेंबर्स या फिर जो भी लोग होते हैं उनके बारे में कौन सा स्टेटमेंट आपको यहाँ पर सही लग रहा है, एक बार पढ़ लेना सब लोग अच्छे से। ठीक है, ठीक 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 है, बी। ठीक है, तो पहला स्टेटमेंट है कि all member of scientific panel and chairperson of scientific panel, तो ये तो सही नहीं होगा। ठीक है, दूसरा देखते हैं कि chairperson of all scientific panel, तो जितने भी साइंटिफिक पैनल हैं, कितने साइंटिफिक पैनल हैं अभी के टाइम पे, इक्कीस साइंटिफिक पैनल है, यानी कि इक्कीस साइंटिफिक पैनल जो है उनके चेयरपर्सन प्लस यहाँ पर छह इंडिपेंडेंट एक्सपर्ट होते हैं, मेंबर होते हैं, तो हमारा ये यहाँ पर करेक्ट होगा। और all member of scientific panel and six independent expert ये भी नहीं होगा क्योंकि अगर हम सारे मेंबर्स को लेकर के आएंगे तो बहुत ज़्यादा हो जाएंगे। ठीक है, और लास्ट में है all chairperson of the scientific panel, वो तो ठीक है बट इसके साथ में इंडिपेंडेंट एक्सपर्ट भी होते हैं, तो ये सब हमारा गलत हो जाएगा। ठीक है, उसके बाद में है what is the frequency of audit for confectionery with a fifty one to eighty percent audit score. बहुत सिंपल क्वेश्चन है, इसके बारे में ऑलरेडी हमने पढ़ा हुआ है आपकी क्लास में, इसको आंसर कर दो। एक टेबल हमने डिस्कस करी थी स्पेशली ऑडिट वाली क्लास में। अभिषेक, ये आ, किस पर्टिकुलर क्वेश्चन में आप बोल रहे हो इलेबोरेट करने के लिए?
ठीक है। ये दरअसल क्या होता है कि जो डिफरेंट टाइप ऑफ प्रोडक्ट्स होते हैं ना, उनको लेकर के FSSAI ने एक टेबल फॉर्म में एक डेटा दिया है कि जो ऑडिट कराना होता है, ऑडिट कराने का मतलब यही है कि एक सिस्टमैटिक इंडिपेंडेंट एग्जामिनेशन होता है, जो भी कंपनीज होती हैं उनका डेटा वगैरह। तो ये जो इंडिपेंडेंट एग्जामिनेशन होता है, तो यहाँ पर अगर हम देखें तो different type of article of food होते हैं। जैसे कि यहाँ पर कन्फेक्शनरी की बात हो रही है, तो जो फूड बहुत ज़्यादा पेरिशेबल इन नेचर होता है उसका ऑडिट थोड़ा जल्दी कराना होता है और वहाँ पर स्कोर देखा जाता है कि कितना स्कोर आ रहा है, इक्यावन से अस्सी के बीच में है या फिर पचास से भी नीचे जा रहा है, तो इन सारी चीज़ों को ध्यान में रखा जाता है। तो उसके हिसाब से यहाँ पर कन्फेक्शनरी को लेकर के अगर हम देखें तो यहाँ पर बोला गया है कि बारह महीने में एक बार ऑडिट कराना जो है वो जरूरी है, ठीक है। और स्कोर कितना होना चाहिए, इक्यावन से अस्सी परसेंट के बीच में, हंड्रेड परसेंट में। तो ये चीज़ यहाँ पर आपको ध्यान रखनी है। तो ऐसे करके एक बहुत बड़ा डेटा हमने ऑलरेडी FSSAI क्लासेस में डिस्कस किया है वहाँ पर, ठीक है। जो ऑडिट वाली क्लास है उसको आप पढ़ लेना, बहुत अच्छे से आपको समझ में आ जाएगा। उसके बाद में है at the time of food standards making a draft notification is issued for the inviting public comment for a period of. तो पब्लिक कमेंट का जो टाइम ड्यूरेशन होता है वो कितना होता है, फोर्टीन का बी, मोस्टली सबका बी है, ठीक है, सिक्सटी डेज, सिक्सटी डेज। तो यहाँ पर क्या होता है, सिक्सटी डेज का टाइम होता है, यहाँ पर ओपन रखा जाता है, जिसको भी यहाँ पर कमेंट करना है वो कर सकता है, अपने सजेशंस दे सकता है कि आप जो स्टैंडर्ड्स बना रहे हो उसमें कुछ एडिशन होना चाहिए या फिर ये पॉइंट हटाने चाहिए, तो बहुत सारी चीज़ें हो सकती हैं। तो ये एक बेसिक प्रोसेस होता है, इसके बारे में हमने क्लास में डिस्कस किया था, ठीक है। तो यहाँ पर ऑलरेडी आपको पता है कि जब भी स्टैंडर्ड्स बनना स्टार्ट होते हैं तो सबसे पहले क्या होता है कि एक ड्राफ्ट बनाया जाता है, उस पर फिर रिव्यू करता है साइंटिफिक पैनल, साइंटिफिक पैनल के बाद में किसके पास चीज़ें जाती हैं, साइंटिफिक कमेटी के पास में जाती हैं, then food authority, food authority उसको अप्रूव करता है, तो उसके बाद में ministry of health and family welfare के पास में जाती है, फिर गैजेट ऑफ इंडिया में नोटिफाई कर दिया जाता है। तो उसके बाद में क्या होता है, फाइनल स्टैंडर्ड्स बन के तैयार हो जाते हैं। अभी बहुत सारे प्रोसेस चल रहे हैं, जैसे कि आपने देखा होगा कि जो भी पैकेजिंग को लेकर के जो भी आप देखते हो कि ऑयल हो गया, फैट्स वगैरह हो गया, शुगर हो गया, सॉल्ट हो गया, तो फैट कंटेंट, सॉल्ट हो गया, शुगर हो गया, इनको जो है बहुत ही बोल्डर और बिगर टेक्स्ट में अभी मेंशन करना होगा। तो इसको लेकर के चीज़ें वहाँ पे चल रही हैं, बट अभी तक फाइनली हमारे रेगुलेशन में भी चेंज हो जाएगा, पैकेजिंग एंड लेबलिंग वाले में नहीं चेंज होता तब भी हम उन प्रोविजंस को अलग से पढ़ लेंगे, अगर रेगुलेशन में चेंज हो जाता तो हम वहाँ पर पढ़ेंगे, ठीक है। तो आपको जो रेगुलेशन है पैकेजिंग लेबलिंग वाला उसमें भी वो चीज़ देखने को मिलेगी। तो ये सारे चेंजेस हमें देखने को मिल रहे हैं, क्योंकि मेनली जो भी चीज़ें इंडिया में हो रही हैं वो बेसिकली मार्केटिंग को लेकर के बड़ा खेल हो रहा है कि प्रोडक्ट के ऊपर हमने कुछ भी दिखा दिया और कंज्यूमर को अट्रैक्ट करने के लिए हम कुछ भी सेल कर रहे हैं, ठीक है।
ऐसा हर जगह बेसिकली होता है। आप देखोगे डिफरेंट जगह पर भी फूड के सेगमेंट में अगर होता है तो कंज्यूमर पे बहुत ज़्यादा रिस्क होता है, अगर डिफरेंट प्रोडक्ट्स में देखते हैं तो इतना ज़्यादा इश्यूज नहीं होते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर बात हो रही है कि वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल पैनल के बारे में, तो सबका आंसर क्या आया है, बी। तो कितने हॉरिजॉन्टल और कितने वर्टिकल पैनल हैं ये आपको बताना है। तो वर्टिकल के बारे में अगर देखें तो 11 है, हॉरिजॉन्टल कितने हैं, 10 हैं, तो हमारा करेक्ट आंसर क्या होगा, ये हो जाएगा। ठीक है, कौन कौन से पैनल है एक बार देख लो। इसको याद करने का एक तरीका बताया था आपको क्लास में, ठीक है, इसको याद करने का एक तरीका बताया था कि अगर आपसे इस टाइप के क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि इनमें से कौन सा हॉरिजॉन्टल में पैनल में है, कौन सा इसमें वर्टिकल पैनल में है, तो आप आसानी से बता सकते हो। ठीक है, तो यहाँ पर हॉरिजॉन्टल पैनल है, हॉरिजॉन्टल पैनल में वो सारी चीज़ें मेंशन है जो फूड से रिलेटेड है। वर्टिकल पैनल जो 11 है इसमें डायरेक्टली फूड को मेंशन किया गया है, डिफरेंट कैटेगरी ऑफ फूड को। तो यहाँ पर हॉरिजॉन्टल पैनल जैसे फूड एडिटिव, फ्लेवरिंग एजेंट्स या फिर प्रोसेसिंग एड्स हैं, ये क्या है, ये तो फूड तो है नहीं, हम इनको ऐसे डायरेक्टली तो कंज्यूम करते नहीं है, बट फूड में मिला करके इसको यूज़ किया जाता है, उसके बाद में हम कंज्यूम करते हैं। चाहे पेस्टिसाइड रेसिड्यू है, ये भी फूड का पार्ट है। एंटीबायोटिक रेसिड्यू हो गया, जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म एंड जो फूड हो गया। उसके बाद में आप देखोगे कि यहाँ पर बायोलॉजिकल हजार्ड हो गया, कंटामिनेंट्स हो गया, लेबलिंग हो गया, मेथड ऑफ सैम्पलिंग हो गया, फिर उसके बाद में न्यूट्रिशन एंड फोर्टिफिकेशन और पैकेजिंग, ये सब क्या है, ये सब फूड से रिलेटेड है। और दूसरी तरफ हम बात करते हैं तो यहाँ पर डायरेक्टली फूड के नाम मेंशन किए गए हैं, चाहे वो फंक्शनल फूड हो, फिश हो, मीट प्रोडक्ट्स हो, चाहे वो स्वीट्स हो, ऑयल हो, यहाँ पर देखो वाटर हो गया, स्पाइसेस, तो इस तरीके से आप याद कर सकते हो। ठीक है, तो नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने कि which of the following area comes under the horizontal panel and scientific panel. इसका आंसर क्या होगा, क्वेश्चन नंबर 16। तो यहाँ पर पूछ रहा है हमसे हॉरिजॉन्टल पैनल के बारे में, तो यहाँ पर हम आसानी से देख सकते हैं कि ये जो हमारा बी वाला है ये फूड से रिलेटेड है, फूड एडिटिव फ्लेवरिंग एजेंट सबसे पहला वाला, बाकी के सारे क्या हैं तो सही है, बाकी के सारे किस में आएंगे, वर्टिकल में आएंगे। तो हमारा करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा। ठीक है, हु अपॉइंट्स ऑथराइज्ड ऑफिसर, तो ऑथराइज्ड ऑफिसर के बारे में भी आपने पढ़ा होगा इंपोर्ट की क्लास में, तो उसको अपॉइंट कौन करता है। नेक्स्ट क्लास में ना हम जो नेशनल बॉडीज़ हैं उसमें से स्पेशली बी आई एस, एपेडा और एमपेडा जो कुछ सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, वहाँ से क्वेश्चंस हम डिस्कस करेंगे। ठीक है।
ठीक है, chief executive officer of the food authority जो है वो इनको अपॉइंट करते हैं। कमिश्नर ऑफ फूड सेफ्टी तो नहीं करते हैं, ये तो food safety officer को अपॉइंट करते हैं। डेजिग्नेटेड ऑफिसर भी नहीं करेगा, डेजिग्नेटेड ऑफिसर को खुद ही यहाँ पर commissioner of food safety appoint करता है। चेयरपर्सन ऑफ FSSAI, तो ये तो करते नहीं है, ये नॉन एग्जीक्यूटिव हेड होते हैं तो ये भी नहीं करते हैं। Executive head of the FSSAI कौन है? चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर, तो ये यहाँ पर करते हैं। तो कमिश्नर ऑफ फूड सेफ्टी, ठीक है, तो यहाँ पर commissioner of food safety of the state, यहाँ पर ये नहीं होगा सही, ठीक है। फिर है कि which officer has the power to receive applications for the food import clearance. Food import clearance को लेकर के जो एप्लीकेशन होता है वो इसमें से कौन रिसीव कर सकता है? Authorised officer, food safety officer, designated officer, food analyst. क्या होगा? हाँ, नेशनल बॉडीज में सबसे बड़ा नेशनल बॉडी FSSAI है, तो इस वजह से FSSAI को पहले मतलब अलग से पढ़ा भले ही है, लेकिन सबसे पहले FSSAI को इसी वजह से डिस्कस कर लिया, ठीक है। तो ऑथराइज्ड ऑफिसर हमारा यहाँ पर करेक्ट होगा। तो स्पेशली ऑथराइज्ड ऑफिसर को इंपोर्ट में ही यहाँ पर अपॉइंट किया जाता है, इंपोर्ट क्लियरेंस सिस्टम में। बाकी जनरल एरिया में सेंट्रल food safety officer और स्टेट food safety officers आपको देखने को मिलेंगे। फिर which of the following committee as an interface between the central and the state authorities, इसका आंसर क्या होगा कि which of the following committee as an interface between the central and state authorities. So हमारा करेक्ट आंसर क्या होगा यहाँ पर? रीना, रीना आपके ना मोस्टली क्वेश्चंस जो होते हैं वो रॉन्ग होते हैं, आप अभी ठीक से नहीं पढ़ रहे हो। ये बहुत बेसिक हमने FSSAI क्लासेस में डिस्कस किए थे और हमने बहुत ज़्यादा डेप्थ में जा करके भी क्वेश्चंस अभी नहीं प्रिपेयर किए हैं, ठीक है। तो आप मोस्ट या तो फिर आप क्वेश्चन को पढ़ते नहीं हो या फिर आपने क्लासेस अभी नहीं करी हैं, दो ही रीज़न हो सकते हैं, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? सेंट्रल एडवाइजरी कमेटी। और ये प्रॉपर तरीके से ये सारे पॉइंट्स एक डिफरेंट कलर में प्रेजेंट पीपीटी में डिफरेंट कलर में मार्क करके दिए हैं आपको, जिससे आप आसानी से पढ़ सको, ठीक है। सारे पॉइंट्स को मेंशन करके कि कहाँ से चीज़ें आती हैं, तो आप गलत नहीं करो। और क्वेश्चंस का लेवल इंक्रीज होगा इस बार, ये थोड़ा सा अभी पढ़ ले रहे हैं, अभी तो बेसिक बेसिक कर ले रहे हैं, बट हाँ यहाँ से भी क्वेश्चंस आएंगे, बट कुछ आप लेवल के भी देखने को मिलेंगे, तो वो पढ़ते पढ़ते आप कर सकते हो। Provision of a single window जो सिस्टम है to apply for the import clearance is called, उसको क्या बोलते हैं?
एक यहाँ पर सिंगल विंडो सिस्टम है जो बनाया गया है इंपोर्ट क्लियरेंस को लेकर के, तो यहाँ पर इसका आंसर क्या होगा? मोस्टली सबका आंसर आ रहा है बी। तो बी क्या है, बी क्या है यहाँ पर? Single window interface for facilitating trade, ठीक है। तो एक तरीके से ये ट्रेड को फैसिलिटेट करने के लिए, मतलब उसको और इजी मैनर में उसका जो भी प्रोसेस होता है, क्लियरेंस सिस्टम होता है, उसको और आसान बनाने के लिए यहाँ पर स्विफ्ट लाया गया है, ठीक है, ठीक है, याद रहेगा ना, ठीक। फिर है a provisional NOC is granted to an imported food consignment without waiting for the lab analysis report. Options दिए गए हैं आपके सामने, उसके अकॉर्डिंग आप आंसर करो। प्रोविजनल एनओसी के बारे में आपने पढ़ा होगा, अगर उसको हम ग्रांट करने की बात करें तो किन केसेस में प्रोविजनल एनओसी को इशू किया जा सकता है? Option number A, option number B बहुत सारे लोगों ने बोला है, Saurabh Verma option number four, D D D D, ठीक है। तो इसमें ए वाले भी हैं कुछ लोग, सोनिया ए। तो यहाँ पर देखो हमारा आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर डी जो है वो करेक्ट होगा। यहाँ पर बोला है सेल्फ लाइफ, यहाँ पर लिखा है मोर देन, ठीक है। अगर यहाँ पर ये लेस देन होता ना तब यहाँ पर ये करेक्ट होता, बट यहाँ पर मोर देन है तो यहाँ पर ये करेक्ट नहीं होगा। फिर पर्सनल यूज़ के लिए केस में भी एनओसी नहीं मिलता है। द जो food is for display purpose आप ले जा रहे हो तब भी आपको नहीं मिलेगा। अगर कोई फूड ऐसा है जिसको स्पेशल स्टोरेज कंडीशन चाहिए तो वहाँ पर आप देखोगे कि आपको देखने को मिल जाएगा, ठीक है। तो इस वजह से ऑप्शन नंबर डी हमारा करेक्ट होगा। तो एक बार देख लो, अगर हम देखें प्रोविजनल एनओसी को इशू करने की कुछ कंडीशंस होती हैं। प्रोविजनल एनओसी की अगर हम बात करें तो एनओसी कब इशू किया जाता है? बेसिकली अगर आप इंडिया में कोई फूड का बिजनेस कर रहे हो, आपने सपोज that कि आपने अमेरिका से कोई भी आर्टिकल ऑफ फूड अपने यहाँ पर इंपोर्ट किया, इंपोर्ट करने के बाद में जो फूड इंपोर्ट क्लियरेंस सिस्टम है वहाँ पर आप जाओगे और जब आप कस्टम से उसको रिलीज कराओगे तो आपको वहाँ पर एनओसी की ज़रूरत पड़ेगी, वो लैब से आपको मिलती है। तो यहाँ पर पहले सैंपल जाएगा, फिर जब लैब, लैब से आपको जब एनओसी मिल जाएगा तब आपका जो भी आर्टिकल ऑफ फूड है उसको वहाँ से रिलीज किया जाएगा। लेकिन कुछ ऐसे आर्टिकल ऑफ फूड होते हैं जिनको स्पेशल टाइप स्टोरेज कंडीशन चाहिए होती है, अगर डिले करेंगे तो वो ख़राब हो जाएंगे, अगर ख़राब हो जाएंगे तो फिर किसी काम के नहीं रहेंगे ना। तो इसके लिए यहाँ पर क्या रखा गया है कि एक प्रोविजन लाया गया कि हम प्रोविजनल एनओसी, प्रोविजनल एनओसी मतलब जो फाइनल एनओसी है उससे एक पहले यहाँ पर प्रोविजनल एनओसी इशू कर दिया जाता है। तो उसकी कंडीशंस क्या क्या, उसकी कंडीशंस ये हैं कि इंपोर्टेड जो फ्रेश फ्रूट वेजिटेबल्स होते हैं, अगर उन्हीं उनकी जो पेरिशेबल लाइफ अगर हम देखें तो वो सात दिन से अगर कम है तो उस केस में कर दिया जाएगा, बट इंपोर्टर को वहां पर इन सारी चीज़ों के लिए एक फॉर्म भरना पड़ता है, फॉर्म नंबर तेरह। उसके बाद में इंपोर्टेड फूड आइटम है विच रिक्वायर स्पेशल स्टोरेज, अगर स्पेशल स्टोरेज चाहिए तब भी मिल जाएगा वहां पर, और वहां पर फॉर्म नंबर बारह भरना पड़ेगा। Imported pre packaged retail food products है तो उस केस में भी यहाँ पर मिल जाएगा, तो यहाँ पर फॉर्म नंबर तेरह ए भरना पड़ेगा। तो ये कुछ कंडीशंस हैं जिन केस में यहाँ पर, जिन कंडीशंस में यहाँ पर आपको क्या करना पड़ेगा, आपको प्रोविजनल एनओसी मिल जाएगा। निशा ठीक है, ठीक है, क्लियर है ना? ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं हम। Every petty food business operator shall register themselves with the registering authority by submitting an application for registration. ये बेसिकली रेगुलेशन का क्वेश्चन है, बट FSSAI से रिलेटेड था तो इस वजह से यहाँ पर इसको डाला गया। जो भी पिटी फूड बिजनेस ऑपरेटर्स होते हैं, जब उनको खुद को रजिस्टर करना होता है अथॉरिटी के साथ में, तो वो कौन सा फॉर्म भरते हैं? ठीक है, फॉर्म नंबर ए भरते हैं। ठीक है, बी किस केस में भरा जाता है? लाइसेंस के केस में। सी किस केस में आता है? सी आता है जो फॉर्म जब आप फिलअप करते हो उसके बाद में जो फाइनल आपको मिलता है आपका लाइसेंस रजिस्ट्रेशन, वो फॉर्मेट सी में होता है। डी किस लिए भरते हैं? डी रिटर्न फाइल करने के लिए होता है। ठीक है, हाँ, सी जो होता है, फॉर्म सी में क्या होता है अभिषेक? फॉर्म जो सी होता है उसमें आपका लाइसेंस या रजिस्ट्रेशन उस फॉर्मेट में इशू किया जाता है। जब भी आप शॉप पे जाते हो, जो शॉप पे जब आपके सामने एक FSSAI का लाइसेंस रखा होता है या फिर कहीं पे टंगा होता है, कुछ भी होता है, तो वो कौन से फॉर्म में होता है? वो फॉर्म सी में होता है। ठीक है, तो सी में इशू किया जाता है, ए में रजिस्ट्रेशन के लिए अप्लाई किया जाता है, बी में लाइसेंस के लिए अप्लाई किया जाता है, सी में अथॉरिटी इशू करके देती है आपको। ठीक है, और डी क्या होता है? रिटर्न फाइल करना होता है। ठीक है, क्लियर हो गया अभी। नेक्स्ट क्वेश्चन है the training curriculum for FSO is days long. तो food safety officer का जो ट्रेनिंग करिकुलम होता है वो कितने डेज का होता है? कितने डेज का होता है? फोर्टी डेज का ट्रेनिंग प्रोग्राम होता है। ठीक है, तो चालीस दिन का ट्रेनिंग होता है। जब आप food safety officer बन जाओगे, चाहे आप स्टेट में बनो चाहे आप सेंट्रल में बनो, सभी का ट्रेनिंग पीरियड जो होता है वो फोर्टी डेज का होता है। फोर्टी डेज के ट्रेनिंग पीरियड को तीन हम उसमें डिवाइड कर सकते हैं। एक फाउंडेशन फेज होता है, एक लर्निंग फेज होता है और एक एप्लीकेशन फेज होता है। ठीक है, तो इनको अगर हम देखें तो यहाँ पर पहली जो ट्रेनिंग होगी आपकी वो पाँच दिन की होगी, लर्निंग फेज जो होगा वो आपका बारह दिन का होगा, और जो आपका एप्लीकेशन फेज होता है, जो बेसिकली ऑन जॉब ट्रेनिंग होती है, वो 23 डेज की होती है। सबको मिला दोगे तो 40 डेज का ट्रेनिंग पीरियड आपका होता है, ठीक है। अभी इतना समझ में आया आपको, तो इससे भी क्वेश्चन पूछ सकता है आपसे, ठीक है। इस, इसके भी और डिटेल में जा सकता है, जो हमने क्लास में पढ़ा था ना कि फाउंडेशन फेज में भी क्या, जो डे 1 डे 2 डे 3 में क्या करते हैं, ऐसे क्वेश्चंस आए हुए हैं, आ सकते हैं, तो बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इसको अच्छे से पढ़ लेना, ठीक है। फिर आगे हम देखते हैं कि what is the full form of C H A. C H A क्या है, सी एच ए क्या है, सी एच ए क्या है, कस्टम हाउस एजेंट है, ठीक है। अच्छा, ये सी एच ए जो है, ये कस्टम हाउस जो एजेंट है, ये बेसिकली क्या, क्या करते हैं, ये क्लास में पढ़ा होगा आपने, क्या करते हैं ये कस्टम हाउस एजेंट, ये क्या करते हैं, क्या करते हैं ये बेसिकली हम इनको इंपोर्टर भी बोल सकते हैं, इंपोर्टर या फिर कस्टम हाउस एजेंट, ठीक। तो यही बेसिकली, नहीं ऑडिट ऑडिट तो नहीं करते हैं ये, ठीक है, ये इंपोर्ट करते हैं, जो बेसिकली वहाँ पर आप देखते हो कि किसी के थ्रू अगर हम इंपोर्ट करवा रहे हैं, ठीक है, तो कभी-कभी होता है कि आप डायरेक्टली इंपोर्ट कर रहे हो, तो इंपोर्टर और इंपोर्टर और कस्टम हाउस एजेंट लगभग सेम होते हैं, ठीक है, ठीक है, कस्टम हाउस एजेंट और इंपोर्टर दोनों लगभग सेम होते हैं, ठीक है। नहीं, रिव्यू विव्यू नहीं करते हैं वहाँ पे जो मेजर, अब ये जो कस्टम हाउस एजेंट होता है ना, देखो समझो, ये कस्टम हाउस एजेंट या फिर इंपोर्टर दोनों लगभग सेम है। अगर आप इंडिविजुअली, अगर आपने खुद का रजिस्ट्रेशन कर रखा हुआ है तो आप वहाँ पर जाओगे और आप खुद से कर सकते हो, ठीक है, खुद से आप इंपोर्ट कर सकते हो। कभी हो सकता है कि आप एजेंट के थ्रू वहाँ पर इंपोर्ट करवा रहे हो कोई आर्टिकल ऑफ फूड, तो कस्टम हाउस एजेंट्स वहाँ पर आपको देखने को मिलेंगे, ठीक है। अब यही एजेंट्स होते हैं, तो इनकी पूरी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है उसको मंगाना। मंगाने के बाद में जब बाकी चीज़ें होती हैं, एप्लीकेशन फॉर्म्स वगैरह जो फिल फिलअप करते हैं, अ, कस्टम से रिलीज़ करने के लिए, तो यही फिलअप करके किसको देते हैं, ऑथराइज्ड ऑफिसर को देते हैं। तो ऑथराइज्ड ऑफिसर बाकी का प्रोसेस करता है, फिर फाइनल जब एनओसी वगैरह मिल जाता है तो ये वहाँ से कस्टम से रिलीज़ करवा लेता है। फिर आता है कि थर्ड पार्टी जो प्राइवेट ऑडिटिंग होती है ऑफ एफबीओ, उसकी वजह मतलब वो किससे रिलेटेड है, यहाँ पर देखोगे उसका क्या बेनिफिट है, यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। तो अगर हम थर्ड पार्टी ऑडिट की बात करें तो सारे पॉइंट्स को अगर आप पढ़ो तो वो यहाँ पर किससे रिलेट करता है, third party audit. Third party audit के बेसिकली बेनिफिट क्या है अगर हम देखें तो।
ठीक है, तो मोस्टली सब लोगों का ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है। ठीक है, तो थर्ड पार्टी ऑडिट से क्या होगा कि जो फूड सेफ्टी इंस्पेक्शन होता है, जो लाइसेंसिंग अथॉरिटी कंडक्ट कराती हैं, उनके ऊपर जो वर्कलोड होता है हम उसको कम कर सकते हैं, और जो नंबर ऑफ फ्रीक्वेंसीज होती है उसको भी हम कम कर सकते हैं। ठीक है, तो थर्ड पार्टी ऑडिट आप देखते हो कि बेसिकली एक तो होता है इंटरनल ऑडिट, उसके बारे में आपको पढ़ाया था, ठीक है, और जो भी आप देखोगे कि एक्सटर्नल ऑडिट होता है, थर्ड पार्टी ऑडिट होता है, इसके बारे में ऑलरेडी हमने क्लास में डिस्कस किया था। ठीक है, उसके अकॉर्डिंग हमारा जो आंसर होगा क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा। FSSAI has incorporated third party audit for FBO. This will help in the following except. ठीक है, FSSAI ने जो थर्ड पार्टी ऑडिट को लाया है, ठीक है, फूड बिजनेस ऑपरेटर के लिए, तो इसमें से आप देखोगे कि कौन सा पॉइंट है जो एक तरीके से सही नहीं बैठ रहा है। ठीक है, this will help in the following, तो कौन सा ऐसा पॉइंट है जो प्रॉपर तरीके से रिलेट नहीं करता है। ठीक है, तो अगर हम देखें पहला strength food safety surveillance system, तो इससे कोई लेना देना नहीं है हमारा ऑडिट से। अगर हम देखें थर्ड पार्टी ऑडिट से, encourage preparation of healthy food, sorry question के अकॉर्डिंग अगर हम देखें तो यहाँ पर हमारा encourage preparation of healthy food, तो ये हमारा करेक्ट होगा, क्योंकि जब हम देखते हैं कि थर्ड पार्टी ऑडिट यहाँ पर लाया गया तो थर्ड पार्टी ऑडिट का इससे हेल्दी फूड से कोई लेना देना नहीं है, उसके लिए अदर चीज़ें होती हैं, अदर इनिशिएटिव जो है FSSAI लेकर के आया है। बाकी के सारे पॉइंट जो हैं वो रिलेट करेंगे, क्योंकि ऑडिट जल्दी जल्दी होगा तो लोग सेल्फ कंप्लायंस करेंगे, जब सेल्फ कंप्लायंस करेंगे तो गलतियां कम होंगी, रेगुलेशंस को अच्छे से फॉलो करेंगे, स्टैंडर्ड्स को फॉलो करेंगे, जब वो स्टैंडर्ड्स को फॉलो करेंगे तो ये चांसेस हैं, ज़्यादातर चांसेस हैं कि जो आर्टिकल ऑफ फूड बनेगा वो हमारी हेल्थ के लिए अच्छा होगा। ठीक है, ए नहीं होगा। ठीक है, उसके बाद में for recognition of auditing organisation agencies should have valid accreditation agent. अब अगर कोई कंपनी है उसको यहाँ पर रिकॉग्निशन लेना है एज अ ऑडिटिंग एजेंसी, तो FSSAI इनमें से कौन सी चीज़ों को देखता है, यानी कि उस एजेंसी के पास में कौन सा यहाँ पर एक्रेडिटेशन होना चाहिए। ठीक है, तो ये आपको बताना है। ठीक है, तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा हमारा, याद रखना एकदम, ऑप्शन नंबर सी भी है, बी भी है, तो हमारा आंसर क्या होगा, one zero one seven zero two zero and one seven zero two one, ये नंबर याद रखना आईएसओ का, तो ये हमारा यहाँ पर करेक्ट होगा ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, एक और क्वेश्चन है।
अब यहाँ पर ऑलरेडी ये सारी चीज़ें हम डिस्कस कर चुके हैं कि किसी भी ऑडिटिंग एजेंसी को अगर चाहिए होता है यहाँ पर रिकग्निशन, तो सबसे पहले वो FSSAI में एक एप्लीकेशन डालते हैं। FSSAI उस एप्लीकेशन को क्या करता है, रिव्यू करता है, स्क्रीनिंग करता है, और उसके बाद में कुछ चीज़ें होती हैं जो क्वालिफिकेशन जो चाहिए, जो सारी चीज़ें अगर हैं तो वो आगे अप्रूव्ड होकर के जाएंगे, अदरवाइज उसको रिजेक्ट कर दिया जाएगा। और उसके बाद में यहाँ पर क्या होगा, चीज़ें जब आगे जाएंगी तो FSSAI की वेबसाइट पे उसको डिस्प्ले कर दिया जाएगा, सर्टिफिकेट वगैरह इशू कर दिया जाएगा। अब वो कंपनी कहीं पर भी जा करके ऑडिट वगैरह कर सकती है, ठीक है। ये चीज़ आपको समझ में आई। और यहाँ पर ISO 17020 और यहाँ पर ये चीज़ें होनी चाहिए, ठीक है, इतना क्लियर है। Should have a minimum 3 qualified auditor भी होने चाहिए उनके पास में, ये भी इंपॉर्टेंट है, याद रखना। उसके बाद में है under which ISO series guideline for the audit management system of the food safety management system of a food business operator given. ये भी आपने पढ़ा है ऑडिट की क्लास में। अगर हम ऑडिट मैनेजमेंट सिस्टम की बात करें तो वहां पर अगर हम देखें तो कौन सा यहाँ पर ISO सर्टिफिकेशन होना जरूरी है। फूड सेफ्टी मैनेजमेंट सिस्टम को सुन करके आंसर नहीं करना है, ये जो टर्म है ना ऑडिट मैनेजमेंट सिस्टम, इसको भी ध्यान में रख के आपको आंसर करना है। और अगर केवल कहीं पे फूड सेफ्टी मैनेजमेंट, मैनेजमेंट सिस्टम के बारे में पूछेगा तो यहाँ पर ISO 22000 हमें देखने को मिलता है। बट हमसे क्या पूछ रहा है, हमसे यहाँ पर ऑडिट को लेकर के पूछ रहा है, एक टर्म जुड़ गया ना ऑडिट, तो ऑडिट यहाँ पर लग गया, तो उस वजह से हमारा आंसर क्या हो जाएगा, डी हमारा करेक्ट हो जाएगा। एक इस केस में करेक्ट होता अगर हमसे ये ऑडिट और ये सब चीजें ना पूछ रहा होता, केवल फूड सेफ्टी मैनेजमेंट सिस्टम के बारे में पूछ रहा होता, बट ऑडिट के बारे में पूछ रहा है तो हमारा यहाँ पर करेक्ट आंसर क्या होगा, ये हो जाएगा। 17020 याद रखना जो हमने पीछे देखा था, ठीक है। और उसके बाद में ये वाला जो है ये याद रखना ऑडिट मैनेजमेंट सिस्टम को लेकर के। क्वेश्चन नंबर 29 है, if the imported food sample are sent to FSSAI notified NABL accredited laboratory, if sample is found not confirming then generates, तो उस केस में क्या जनरेट होगा? हमसे फूड सेफ्टी मैनेजमेंट सिस्टम से रिलेटेड हमसे वहां पर पूछा गया है ऑडिट, तो इस वजह से जो हमारा डी ऑप्शन है वही करेक्ट होगा।
ठीक है, तो यहाँ पर क्या इशू किया जाएगा? तो यहाँ पर क्या है, नॉट कन्फर्मिंग है, तो इस केस में नॉन कन्फर्मिंग रिपोर्ट यहाँ पर इशू की जाएगी। अगर ये कंफर्म करता तो हम नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट मिल जाता और वहाँ से कस्टम से आर्टिकल ऑफ फूड को रिलीज कर दिया जाता। ये तो होगा नहीं, ठीक है, तो हमारा करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ठीक है, ऑप्शन नंबर बी। उसके बाद में है FSSAI licence number comprises 14 digit, fourth और फिफ्थ डिजिट की अगर हम बात करें तो वो क्या रिप्रेजेंट करता है? FSSAI लाइसेंस नंबर में अगर हम देखें तो यहाँ पर 14 डिजिट होते हैं और उसमें से आपको बताना है कि जो फोर्थ और जो फिफ्थ है वो क्या बताता है यहाँ पर। ऑप्शन नंबर बी। ओके, कुछ लोग यहाँ पर ए वाले भी हैं, कुछ लोग सी वाले भी हैं, ठीक है, अभी भी कंफ्यूजन है। देखो इसको एक बार अच्छे से देख लो, ऐसे क्वेश्चंस गलत नहीं करना। यहाँ पर आप समझ लो अच्छे से, आपके सामने आपको दिख रहा है एक FSSAI का लाइसेंस नंबर, ठीक है, ये FSSAI का लाइसेंस नंबर दिख रहा है आपको और हमारे सामने टोटल 14 डिजिट है, ठीक है। तो जो पहला वाला नंबर है, ठीक है, फर्स्ट जो डिजिट है वो क्या बता रहा है, वो बता रहा है कि ये लाइसेंस है या फिर रजिस्ट्रेशन है। एक होगा तो लाइसेंस है, दो होगा तो रजिस्ट्रेशन है। वन वन क्या बता रहा है, ये बता रहा है स्टेट कोड, किस पर्टिकुलर स्टेट में इशू हुआ है। वन वन यानी कि झारखंड का है, ठीक है। उसके बाद में टू टू यहाँ पर है, <coughs> ये क्या बता रहा है कि किस ईयर में ये रजिस्टर हुआ था, ठीक है। तो हमसे पूछा कौन सा नंबर गया था, हमसे पूछ रहा था कि ये फोर्थ और फिफ्थ नंबर क्या बताता है। तो यहाँ पर फोर्थ और फिफ्थ नंबर अगर हम देखें, एक दो तीन चार, ठीक है, चौथा और पांचवा अगर हम देखते हैं तो क्या बता रहा है, ईयर ऑफ रजिस्ट्रेशन। तो यहाँ पर जो हमारा करेक्ट आंसर होगा वो क्या होगा, ईयर ऑफ रजिस्ट्रेशन, ठीक। अभी कोई डाउट क्लियर है? तो क्या आंसर होगा हमारा, ऑप्शन नंबर सी जो है वो करेक्ट होगा, ठीक है, ठीक। तो ये याद रखना, ठीक है। और उसके बाद में जब आप जाओगे जो भी नंबर्स हैं तो वो यहाँ पर बताएँगे कि किस अथॉरिटी ने यहाँ पर इशू किया है, उसका यहाँ पर एक आइडेंटिफिकेशन नंबर होता है और लास्ट में जो होता है वो सीरियल नंबर होता है फूड बिजनेस ऑपरेटर का, ठीक। लास्ट क्वेश्चन है, बता दो कि who is the present chairperson of the food authority. At present FSSAI के चेयरपर्सन कौन है?
तो एट प्रेजेंट अभी भी लोगों के, कुछ लोगों के आंसर्स गलत हैं, तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए हमारा करेक्ट होगा। अपूर्व चंद्र जो है वो एट प्रेजेंट FSSAI के चेयरपर्सन है, ठीक है। इससे पहले आपको देखने को मिलेगा सुधांश पंत, और उससे पहले आपको राजेश भूषण, और उसके पहले आपको यहाँ पर जो दिया गया है ये चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर रही हैं, ठीक है, रीता टेवटिया मैडम। नहीं, ठीक ठीक। अच्छा, एक चीज़ और इम्पॉर्टेंट है यहाँ पर याद रखना, ठीक है, कि ये आपसे पूछा जा सकता है। तो एट प्रेजेंट अपूर्व चंद्र हैं। अगर हम आ, पूछते हैं यहाँ पर chief executive officer of the FSSAI, तो यहाँ पर कौन है? हाँ तनुश्री, लास्ट अभी भी देखो लोग गलत कर रहे हैं, तुम सही कर रही हो, बाकी लोग तो गलत कर रहे हैं। गलत किया था तुमने भी एक दो क्वेश्चन, ठीक है। और तो यहाँ पर ये याद रखना, श्री पी आई सर्वाथन जो थे वो यहाँ पर फर्स्ट चेयरपर्सन थे, और ये पूछा जाएगा नहीं वैसे, बट याद रखना आपको। जी बालाचंद्रन जो थे वो फर्स्ट चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर थे, ठीक है, ठीक है, क्लियर है ना। तो यहाँ पर ये सारे आप सीक्वेंस याद रखना, ये बहुत पहले आपको देखने को मिलेंगी मैडम। उसके बाद में आप देखोगे शायद यहाँ पर राजेश भूषण और ये आपको सुधांश पंत, और उसके बाद में तो ये आपको सीक्वेंस देखने को मिलेगा अगर आप देखोगे कि चेयरपर्सन का, ठीक है। फूड लेबोरेटरी क्लास जो है वो रेगुलेशन, देखो लेबोरेटरी दो जगह पढ़ाया है फूड लेबोरेटरी के बारे में, एक तो रेगुलेशन में पढ़ाया है कि रेगुलेशन क्या कहता है फूड लेबोरेटरी के बारे में, बाकी जो लेबोरेटरी के बारे में पढ़ा है कि फूड लेबोरेटरी का इकोसिस्टम क्या है वो FSSAI की क्लास में पढ़ा है। वहां पर आपको समझ में आएगा कि रेफरल फूड कौन सी है, रेफरेंस फूड लेबोरेटरी कौन कौन सी है, प्राइमरी फूड लेबोरेटरी के बारे में नंबर्स कितने क्या हैं, सॉफ्टेल फूड लेबोरेटरी, ये सब हमने कहाँ पढ़ा है, ये FSSAI में ही एक क्लास में हमने डिस्कस किया है फूड लेबोरेटरी के बारे में, जिसको हमने फूड लेबोरेटरी इकोसिस्टम का नाम दिया है। और उसके बाद में जो FSSR है वो हमने फूड लॉ वाले में डिस्कस किया है। तो दो जगह पे हमने फूड लेबोरेटरी के बारे में पढ़ा है। तो जब आप FSSR यानी कि फूड सेफ्टी स्टैंडर्ड रेगुलेशन को पढ़ोगे तो वहां पर आपको देखने को मिल जाएगा। एक क्लास है फूड लेबोरेटरी की, ठीक है, छोटा सा रेगुलेशन है। QCI जो है वो किस में आएगा, QCI आएगा एक्रेडिटेटेड बॉडीज में। तो जब हम एक्रेडिटेटेड बॉडीज पढ़ेंगे तो वहां पर NABL और QCI इनके बारे में हम पढ़ेंगे, ठीक है। तो नेशनल लेवल पे जैसे FSSAI है उसको लेकर के FSSAI की बात करते हैं हम, फूड स्टैंडर्ड्स को लेकर के एक सिंगल रेफरेंस पॉइंट है। वैसे ही यहाँ पर क्वालिटी काउंसिल ऑफ इंडिया जो है वो एक तरीके से एक्रेडिटेड बॉडीज है, नेशनल लेवल पे हम देखें तो वो इस तरीके से काम करती है। तो QCI के बारे में भी हमें देखना है, बट बहुत ज़्यादा डिटेल में नहीं, उसमें बहुत ज़्यादा पढ़ना है हमें, बट आइडिया होना चाहिए आपको। तो QCI और ये सब किस में पढ़ेंगे, एक्रेडिटेड बॉडीज़ की जब हम बात करते हैं नेशनल इंटरनेशनल, तो उसके बारे में पढ़ेंगे।
इंटरनेशनल में आप पढ़ोगे किसके बारे में, आईएफ के बारे में। तो आईएसओ की क्लास में थोड़ा बहुत हमने आईएफ के बारे में डिस्कस किया था, इंटरनेशनल एक्रेडिटेटेड फोरम के बारे में, इंटरनेशनल एक्रेडिटेशन फोरम, ठीक है। तो आईएफ के बारे में इंग्लिश नोट्स में, अच्छा अच्छा रीना, एक्चुअली ये जो पोर्शन है ना फूड का और ये FSSAI या फिर जूनियर एनालिस्ट जितने भी एग्जाम्स होते हैं, इनमें थोड़ा हिंदी में बहुत डिफ़िकल्टी होती है कि मतलब अगर आप लॉ पढ़ोगे, जो भी चीज़ें पढ़ो तो आपको नहीं मिलेंगी चीज़ें, तो थोड़ा बहुत जब आप पढ़ने लगोगे तो आपको समझ में आएगा। गामा थोड़ा सा ना एफ एस उससे बी आई एस से रिलेटेड थोड़ा बहुत है, ठीक है, तो इसके बारे में भी डिस्कस कर लेंगे, ठीक है। मेजर पोर्शन होने के बाद में इसके बारे में भी डिस्कस कर लेंगे, ठीक। बट ये हमारे सिलेबस का डायरेक्टली पार्ट नहीं है तो इस वजह से नहीं कवर किया है, बट जो भी क्वेश्चन आपको दिखे इधर उधर उसको हम कवर कर लेंगे बाद में। मोस्टली अभी देखो जितना सिलेबस आपने कवर कर लिया है, अगर देखें तो लास्ट टाइम जब एग्ज़ाम हुआ था, लोग एग्ज़ाम देने जाते हैं ना, तो एग्ज़ाम जब दे रहे होते हैं तब भी इतना पढ़ के नहीं जाते हैं, रेगुलेशन और ये सब, वो स्टार्टिंग में बैठते हैं तो इतना क्या ही पढ़ेंगे, आपने तब भी पढ़ लिया है। तो अब क्या है कि बस रिवीजन करना है आपको, रिवीजन करने के बाद में जो भी आप देखोगे मल्टीपल आपको टेस्ट लगाने हैं, और बहुत ज़्यादा इधर उधर से ढूंढ के क्वेश्चन मत लगाना, जो स्टैंडर्ड्स प्रीवियस ईयर पेपर्स हैं वो लगाओ, आपको जो पोर्टल पे दिए जा रहे हैं वो लगाओ, बट ये नहीं कि ज़बरदस्ती किसी वेबसाइट पे जा रहे हो और वहाँ पर क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हो, उट पटांग क्वेश्चंस आपको मिल रहे हैं फिर आप कंफ्यूज हो रहे हो, उतना उस वो सब करने की ज़रूरत नहीं है। हाँ, स्पाइस बोर्ड का लेक्चर जो है वो ऐड कर देंगे, स्पाइस बोर्ड का एक क्लास आएगा, छोटा सा क्लास, ठीक है। ठीक है, तो रेगुलेशन भी मोस्टली एंड होने वाले हैं, एक या दो रेगुलेशन, दो तीन रेगुलेशन और ऐड होंगे, उसके बाद में आपकी लगभग रेगुलेशन इनिशिएटिव बचेगा, वो जस्ट एग्जाम से पहले देते हैं, इस वजह से उसका डेटा बहुत ज़्यादा फ्लक्चुएट होता है। अभी आपको पढ़ा दें आपको हो गए, जैसे कि क्लीन स्ट्रीट फूड हब को लेकर के नंबर पहले 50 होता था, अभी 20 कर दिया, तो ये छोटे छोटे चेंजेस हैं, और आप बोलोगे कि Swa Education ने गलत डेटा दे दिया, तो ये सारी चीज़ें ध्यान रख करके फिर अभी जैसे कि बहुत सारी चीज़ें हुई हैं। इंटरनेशनल डेयरी फेडरेशन में आपकी क्लास में क्या था कि वो जो रिप्रेजेंट करता है, आईडीएफ की क्लास में आपने पढ़ा था, जो रिप्रेजेंट करता है वो 75% है मिल्क का ग्लोबल, बट अभी अपडेट होकर के वो 74 हो गया है। तो ये सारे अपडेट्स जो हैं वो एग्जाम से पहले करेंगे, बट इनिशिएटिव में बहुत ज़्यादा अपडेट्स होते रहते हैं तो उनको भी हम कर लेंगे, बट मेजर जो डेटा है वो डिस्कस कर चुके हैं आपके साथ। और कोई डाउट है तो आप पूछो। बहुत सारी चीज़ें तो हमने ऐसी भी पढ़ी हैं जहाँ से क्वेश्चंस आए हैं बट सिलेबस में मेंशन नहीं है, आपने ये चीज़ देखी होगी। नेक्स्ट क्लास में हम देखो, नेक्स्ट क्लास में अगर हम देखें, ठीक है, जो भी हमारा नेक्स्ट क्लास होगा वहाँ पर देखो हम बीआईएस ले लेते हैं, ठीक है, हम एपेडा ले लेते हैं।
एमपेडा ले लेते हैं, ठीक है। और अगर टाइम बचेगा इतने क्वेश्चंस के अलावा, दिख भी नहीं रहा होगा आपको, बी आई एस पेडा एमपेडा और ई आई सी, ठीक है। ये कुछ मेजर ऑर्गेनाइजेशन रहेंगे, और एक और ऐड कर लो सर्टिफिकेशन मार्क है जो, ठीक। ये सब इन्हीं को चेंज नहीं करेंगे इस बार, ठीक है। इतने तो रहेंगे ही रहेंगे, इसमें अगर कुछ ऐड करना होगा तो ऐड कर लेंगे, ठीक है। और कोई डाउट है कि क्लास को यहीं पे एंड करें? ठीक है, thank you so much everyone, good night, good night, good night, thank you so much. मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, ठीक है।